नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। यूपीपीएससी के द्वारा एक नई भर्ती आने वाली है, जल्द आपको ये भर्ती आपको देखने को मिलेगी आपके सामने। काफ़ी दिनों से ये चल रहा था कि खंड शिक्षा अधिकारी का एक जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन था उससे रिलेटेड भी कुछ दिक्कत थी, तो अब वो सब कुछ क्लियर हो गया है। तो beo जिसका काफ़ी समय से इंतजार था, तो वो भर्ती आपको जल्द ही Notification में देखने को मिल जाएगा। इसमें जो कहा गया, आप देख रहे हो कि क्या <laughs> एक नोटिस है, इस नोटिस में ये बोला गया है कि आयोग को आगामी खंड शिक्षा अधिकारी परीक्षा हेतु शासन विभाग से अधियाचन प्राप्त हुए हैं। अधियाचन में प्राप्त विसंगतियों के संबंध में शासन विभाग से पत्राचार किया जा रहा है। विसंगतियों के निराकरण के बाद विज्ञापन यथासमय आयोग की वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। देखो बच्चों, अब कुछ बच्चों के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि अभी आचार संहिता लागू हो जाएगी तो क्या ये Notification आएगा? अब इस पे काम चल रहा है, ऐसा नहीं कि इसको इनिशिएट करना है। ऑलरेडी बोला गया है कि आपके जो अधियाचन है वो प्राप्त हो चुके हैं, लेकिन अभी कुछ विभागों से इनका पत्राचार चल रहा है और जैसे ही ये क्लियर होता है वैसे ही इसका Notification आपकी वेबसाइट पर आ जाएगा। तो इसका चुनाव से कोई मतलब नहीं है, चुनाव की डेट होती रहेगी, चुनाव होता रहेगा, Notification आ जाएगा। तो आप जो भी बच्चे हैं जो इनकी एलिजिबिलिटी रखते हैं, क्योंकि आप ध्यान रखो इसमें सिर्फ आपका बीएड मांगता है, एलटी डिप्लोमा तो अब रहा नहीं, एलटी डिप्लोमा तो रहा नहीं, तो अब बीएड वालों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन मौका है। बैचलर डिग्री इन एजुकेशन साफ साफ लिखा रहता है, तो वो इन बच्चों के लिए एक बेहतरीन खंड शिक्षा अधिकारी का पद जो है फिर से आने वाला है। जबरदस्त तरीके से आप लग जाइए। इसके syllabus, इसका पैटर्न एक वीडियो में बताया हूं, आप जाके Pariksha Plus चैनल पे उसे देख सकते हैं कि क्या-क्या इसका syllabus होता है। मैं फिर से एक पूरा इसका एक ही वीडियो में स-, समराइज तरीके से आपको पूरा बता दूंगा, प्री मेंस में क्या-क्या होगा वो सब कुछ मैं आपको बता दूंगा। लेकिन अभी ये नोटिस यही बता रही है कि जल्द ही आपका ये पूरा का पूरा विज्ञापन खंड शिक्षा अधिकारी का आपके सामने होगा। तो जो बच्चे एलिजिबल हैं बीएड वाले, उनके लिए एक बहुत सुनहरा मौका है। काफी समय से जब निराशा थी एक बीएड वालों के लिए कि जब प्राइमरी से इन्हें हटाया गया, लेकिन बहुत जबरदस्त पद आपके खंड शिक्षा अधिकारी का आपका वेट कर रही है। तो आप अभी से तैयारी में लग जाएं, क्योंकि एग्जाम में काफी समय मिलेगा, चुनाव के बाद ही एग्जाम का प्रोसेस होगा, लेकिन Notification आपका कहीं ना कहीं चुनाव के दरमियान या इसी समय जो है आपका जो चलता रहेगा, वो हो सकता है एक डेढ़ महीने में आपका Notification ये देखने को मिल जाए। बाकी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आपकी खंड शिक्षा अधिकारी से तो आप वीडियो के कमेंट में बता सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके समस्याओं का समाधान जरूर किया जाए। अब यहां पर एक चीज और बोली गई है एक और सवाल का जवाब है, सम्मिलित राज्य अधीनस्थ सेवा परीक्षा 2024 पीसीएस से संबंधित रिक्तियों का विवरण विभागवार या पदवार या श्रेणीवार तैयार न होने के कारण वंचित सूचना अभी दे नहीं है। मतलब क्या है, कितना अभी कोई आया नहीं है पीसीएस 2024 का, तो उसका अभी ये नहीं दिया गया है। अभी एग्जाम था तो जानते ही हो पोस्टपोन हो गया, लेकिन अभी क्या बढ़ेंगी घटेंगी रिक्तियां उसका कोई अभी इनके पास अध्यासन नहीं प्राप्त हुआ है, तो उसके बारे में ये बताए हैं। लेकिन ये इसका कार्य मैक्सिमम हो चुका है, खंड शिक्षा अधिकारी का कार्य मैक्सिमम हो चुका है, ये जल्द ही इसका विज्ञापन आपको देखने को मिलेगा। तो जो लोग एलिजिबिलिटी रखते हैं वो एकदम लग जाइए। कोई दिक्कत कोई समस्या एजुकेशन से रिलेटेड है तो आप वीडियो के कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे ही Notification जैसे ही आपको मुझे मिलेगा मैं जरूर आपके समक्ष आऊंगा। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।